जो तीन संभावित नाम थे उन पर अब मोहर लग चुकी है, वो फाइनल हो चुके हैं। ये तीन नाम अब aam aadmi party की पीएसी बैठक के बाद सामने आए हैं। ये नाम भी हमने आपको बताया और साथ ही manish sisodia की प्रेस कॉन्फ्रेंस में नामों पर मोहर लग चुकी है। हमारे साथ आलोक मेहता स्टूडियो में मौजूद हैं। आलोक जी, अब से कुछ ही देर पहले हम कपिल मिश्रा से बात कर रहे थे, चोट खाए हुए हैं, आहत हैं, aam aadmi party से मतभेद है, लेकिन क्या कुछ बातें जो वो कह रहे थे वो सच है? उनका ये कहना था कि aam aadmi party में जो लोग मुखर होकर बोलते हैं, जिनके पास थोड़ा बहुत दिमाग होता है, जो किसी ऐसे क्षेत्र से आते हैं जहां पर वो लंबे वक्त तक काम कर चुके हैं, ऐसे लोगों को साइडलाइन कर दिया जाता है।
देखिए, बिल्कुल असहमति को केजरीवाल बर्दाश्त नहीं करते। एक तरह से ये ठीक है कि वो एनजीओ चलाते रहे, एनजीओ में आप कह सकते हैं हम प्रमुख हैं, हम जो चाहेंगे, जबकि एनजीओ में भी कई और लोगों की राय ली जाती है। पार्टी बनाने के बाद भी कितने ही लोग, प्रशांत भूषण ही नहीं,
आलोक जी, आपको रोकना चाहेंगे। कुमार
अपनी लड़ रहा हूं, आप अपनी लड़ रहे हैं, और मैं बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं इन दोनों महान क्रांतिकारियों को जिनको चुनकर रामलीला मैदान की लड़ाई का प्रतिफल और निष्कर्ष नवनीत बनाकर आज देश के सर्वोच्च सदन में, जहां कभी महनीय लोग बैठे हैं, जहां अटल जी जैसे और इंदिरा जी जैसे महनीय लोगों की आवाज गूंजी है, वहां भेजने के लिए उन्हें चुना गया है। मैं अरविंद को और पूरी पार्टी के जिन लोगों ने ये तय किया है उनको बहुत बहुत बधाई देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।
आलोक जी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है। आलोक जी, शुभकामनाएं तो दे रहे हैं यहाँ पर kumar vishwas, लेकिन कहीं ना कहीं वो टीस, वो तिलमिलाहट वो दिखाई दे रही है उनके चेहरे पर, पूरा व्यंग है जी।
बिल्कुल नहीं, पूरा व्यंग है। देखिए, उन्होंने अटल जी से तुलना करके ये कहा कि ऐसे लोगों को नवनीत बना करके भेजा गया। kumar vishwas तो कवि भी हैं और पार्टी के साथ शुरू से जुड़े रहे थे, लेकिन ये सही है कि उनके bjp से बार बार उनके जो संपर्क होने की बात होती थी, केजरीवाल भड़के हुए थे और इसलिए kumar vishwas का गुस्सा भी समझ में आता है और पूरी पार्टी में आशुतोष का गुस्सा शायद सामने अभी ना आए। लेकिन आप देखिए कि लोकसभा में चुनाव लड़ना कितना कठिन काम है, उसके लिए फंड का इंतजाम, या तो उनको गारंटी दी गई होगी कैसे खर्चा चलाया जाएगा। मुझे लगता है कि जिस तरह का फैसला किया गया उससे पार्टी के जो जुड़े हुए पुराने निष्ठावान लोग हैं उन सबको दर्द होगा और kumar vishwas हो सकता है बार बार उनको धकेला जा रहा है दूसरी पार्टी में, लेकिन अभी सवाल ये भी होगा कि दूसरी पार्टी भी उनको क्या उतनी जल्दी ग्रहण कर पाएगी, वो भी महत्वाकांक्षी हैं। ये मानना होगा कि aam aadmi party में, लेकिन कपिल मिश्रा, देखिए कपिल मिश्रा साथ में वो जानते हैं कि फंडिंग की व्यवस्था करने वाले लोगों को rajya sabha में भेजा गया, ये भी प्रशांत भूषण ने भी इस तरह का ट्वीट किया है। तो उससे लगता है जो अंदर की बातें जानते थे, हिसाब में कहाँ गड़बड़ी हो सकती है, हिसाब को कहाँ पैसा लाया जा सकता है, उन सब पहलुओं को ध्यान में रखा गया है। आप ये कह, वो उनके पास एक एक्सक्यूज हो सकता है यदि वो ऑफ the record बात करें आपसे हमसे, तो कहेंगे पार्टी चलाने के लिए पैसा चाहिए, लेकिन इस तरह से rajya sabha में भेजने के लिए पैसा चाहिए, ये तो बहुत ही अनुचित, जिसको कह सकते हैं कि राजनीतिक मानदंडों के हिसाब से भी। और kumar vishwas ने बिल्कुल ठीक कहा, rajya sabha जो उच्च सदन है जहां उस तरह के विषयों के लिए, और खास करके rajya sabha का प्रावधान ही इसलिए किया गया है कि प्रदेशों के हितों को ध्यान में रखकर अधिक होगा, इसीलिए उस प्रदेश के व्यक्ति को ही बनाया जाता है। तो कार्य क्षेत्र के हिसाब से तो दोनों ही एक ही क्षेत्र में काम करने वाले लोग हैं।
अलग अलग कार्य क्षेत्र के लोग इसमें सम्मिलित हों।
वो हो सकता है जीएसटी पे बात कर रहे हैं, वो इनकम टैक्स के बारे में बोल दें, उससे delhi के लोगों का क्या होगा, भारतीय नागरिकों के हितों की कितनी रक्षा होगी, ये सवाल है।
और kumar vishwas की ही बात पर वापस आते हुए आलोक जी, दो नाम वो बार बार कह रहे हैं, उन्होंने sanjay singh पर कोई टिप्पणी नहीं करी।
देखिए, ये सही है कि sanjay singh के साथ उनके भी अच्छे संबंध रहे हैं। और एक और बात जोड़ें, sanjay singh ने उत्तर प्रदेश, sanjay singh वास्तव में देखा जाए तो उत्तर प्रदेश के लिए ज़्यादा सही व्यक्ति होते हैं। वो आगे जा कर के उत्तर प्रदेश की राजनीति में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं। शायद हो सकता है उनको भेजने से उत्तर प्रदेश में भी जो अपना गढ़ बनाने की कोशिश aam aadmi party करना चाहती है अगले चुनाव में, इस बार तो उसने उस तरह से अपना काम नहीं किया क्योंकि उसकी महत्वाकांक्षा है, तो sanjay singh का उपयोग वो आने वाले समय में rajya sabha के सांसद बना करके उनका भी उपयोग, ये कहना चाहिए शोषण ही करना चाहेगी। मैं तो आज भी ये कहूँगा, केजरीवाल अपने किसी व्यक्ति को भी, sanjay singh कई बार कटु बातें भी कहते रहे हैं, लेकिन उनको मालूम है कि राजनीति का एक आदमी उनके लिए जरूरी है जो संसद में उनके हितों की रक्षा कर सके। उस दृष्टि से sanjay singh को आप कह सकते हैं कि वो एक ऐसे व्यक्ति इसका kumar vishwas या कोई दूसरा विरोध नहीं करेगा। वो भी जमीन की राजनीति करके आए हैं, छात्र राजनीति करके आए हैं, लेकिन वो उत्तर प्रदेश राजनीति करके आए हैं, delhi की राजनीति करके वो नहीं आए थे। delhi के व्यक्ति को, जैसा कई बार इस पर बहस होती है कि rajya sabha से उसी प्रदेश के आदमी को लाया जाए, दूसरे प्रदेशों की मजबूरियां, बड़ी पार्टियों की मजबूरियां समझ में आती है। केजरीवाल जी को कोशिश करना चाहिए थी, या वो खुद यदि आ जाते तब भी शायद delhi के लोग कहते हमारा नेता था, rajya sabha में चला गया।
तो कुल मिलाकर देखा जाए तो अपने हितों का ज्यादा ध्यान रखा है और जनता के हितों का कम, क्योंकि rajya sabha एक अपर हाउस है, यहाँ पर ऐसे लोग ज्यादातर नामांकित किए जाते हैं जो अलग अलग क्षेत्रों में गौरवान्वित करके आए हों, अपने क्षेत्र में काफी काम करके आए हों। लेकिन आज जिस तरह से तीन नामों का ऐलान किया गया aam aadmi party की ओर से, उन नामों पर अब मोहर लग चुकी है। ये वही संभावित नाम है जिन पर लंबे समय से चर्चा की जा रही थी और कई लोगों को मायूसी हासिल हुई है, जिसमें आशुतोष और kumar vishwas का नाम प्रमुख तौर पर सामने आ रहा है।
लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।